नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम सीखेंगे स्लीवलेस ब्लाउज की स्टिचिंग करने का बहुत ही आसान सा तरीका, और साथ ही मैं आपको यहाँ पे छोटे-छोटे जो बारीक टिप्स होते हैं वो भी साथ के साथ बताता रहूँगा कि किस तरीके से हम आर्महोल की ओरेब की पट्टी लगाते हैं, कैसे नेक लाइन बना लेते हैं। और बैक साइड में यहाँ पे हुक है जैसे, तो ज़्यादातर क्या होता है जब हम बैक साइड तैयार करते हैं तो ये पट्टी हमारी बड़ी छोटी हो जाती है, तो इसके बारे में मैंने प्रॉपर समझाया हुआ है। शोल्डर बड़े छोटे हो जाते हैं उसके बारे में भी एक एक चीज़ आपको यहाँ पे समझाई हुई है। तो आइए सीखते हैं इस ब्लाउज की प्रॉपर तरीके से किस तरीके से स्टिचिंग की जाएगी। दोस्तों जो आपने ब्लाउज देखा है तो उसकी हमें करनी है आज ये स्टिचिंग। पहली वीडियो में आपने देखा होगा हमने कटिंग बताई थी और अब हम पूरी स्टिचिंग बताएंगे आपको कैसे की जाती है। तो स्टिचिंग में मैं आपको बता दूं, यहाँ पे हमने नेक लाइन ये पेपर पेस्टिंग की पेस्ट की हुई है। बैक साइड में हमारी नेक लाइन बनेगी यहाँ पे राउंड भी जो मैंने बताया था शुरुआत में कटिंग करते हुए भी, और फ्रंट में यहाँ पे हमारा ये वाली नेक लाइन बनेगी। तो ये फ्रंट का गला है हमारा और ये बैक का। तो आप देख रहे होंगे यहाँ पे ये बैक साइड है, तो बैक साइड ओपन है, तो इसीलिए हमने यहाँ पे बीच में ये गैप रखा हुआ है ताकि अलग-अलग हिस्से में हम इसको बना सकें। तो चलते हैं मशीन पे और सीखते हैं। सबसे पहले अस्तर ज्वाइंट करना सीखेंगे, प्लेटें डालना सीखेंगे और फिर इसकी पूरी फिनिशिंग के साथ में स्टिचिंग करना सीखेंगे। स्टिचिंग के लिए दोस्तों आ चुके हैं मशीन पे और सबसे पहले हमारा काम होता है दूसरी साइड में भी यहाँ पे ये प्लेटों के मार्किंग करना। और आर्मोल वाली जो प्लेट होती है इसका हम यहाँ पे कट अगर नहीं लगा हुआ तो ये भी लगा लेते हैं। और सबसे पहले हमें यहाँ पे इस तरीके से फ्रंट को बिछाना है ऐसे, और इसके ऊपर यहाँ पे हम अस्तर को इस तरीके से बिछा लेंगे। ऐसे बिछाते हुए आप यहाँ पे इसको अच्छे से सेट कर ले, कहीं पे कोई झोल वगैरह ना हो। कोई भी अगर आपका कपड़ा बाहर निकलता है तो मेन फैब्रिक का निकलना चाहिए, क्योंकि अस्तर पहले कटिंग होता है तो अस्तर बिल्कुल हमारा सेट आएगा, कोई दिक्कत नहीं होगी। तो ये देखिए यहाँ पे आप देख रहे होंगे ये हल्का हल्का हमारा मेन फैब्रिक यहाँ पे निकलेगा, बाकी हमारा प्रॉपर आएगा। अब हम अस्तर जब जोड़ते हैं तो एक साइड से यहाँ पे आर्मोल वाली साइड से जोड़ना स्टार्ट करते हैं। एक पैर का मार्जिन लेके हम यहाँ पे इस तरीके से अस्तर को जोड़ेंगे। यहाँ पे आपने देख लेना है कोई झोल वगैरह ना हो, तो पूरा पीस इस तरीके से सेट करते हुए हम सिलाई लगाते जाते हैं।
तो ये देखिए दोस्तों, अस्तर हमने यहाँ पे अटैच कर लिया है और कहीं पे भी हमारा कोई झोल वगैरह नहीं होगा, पूरा प्रॉपर अच्छे से सेट होगा। इसके बाद मैं आपको एक साइड की यहाँ पे डट डाल के दिखाऊंगा। देखिए ये वाली जो डट होती है ये सबसे पहले हमें ये वाली डालनी होती है और ये आपने यहाँ पे एक इंच की या पौना इंच की डालनी होती है, ये ध्यान रखना है। अगर आपको पफ ज़्यादा चाहिए होता है तो एक इंच की सवा इंच की भी डाल सकते हैं और थोड़ा नॉर्मल चाहिए होता है तो वो आप यहाँ पे पौना इंच की डालें, ये ध्यान रखें। तो पहला निशान हमारा यहाँ पे पौना इंच पे है, ये हम यहाँ पे इस तरीके से पक्का करते हुए चलेंगे और यहाँ पे इस तरीके से बिल्कुल सीधी इस तरीके से लाइन लाते हुए यहाँ पे उतार देंगे। और जब भी आप नीचे मशीन उतारे यहाँ पे पक्का नहीं करना होता, आपने हल्का सा एक पैर का या आधा इंच का धागा छोड़ के कट कर देना है। यहाँ पे पक्का करोगे तो यहाँ पे झोल पड़ेगा। इसके बाद इसके बाद दूसरी प्लेट हमारी आर्मोल वाली डलनी चाहिए, ये ध्यान रखना है। यहाँ पे एक पैर से हल्का सा ज़्यादा, आधा इंच से कम, एक पैर से ज़्यादा, और यहाँ पे भी हम इस तरीके से उतार देंगे। इसी तरीके से यहाँ पे कटिंग करनी है। तो ये देखिए दो प्लेट हमने यहाँ पे डाल ली है। इसके बाद आप चाहे ये डाल लो चाहे ये डाल लो, वो आपकी इच्छा है। तो यहाँ पे हम तीसरी प्लेट ये वाली, ये भी हमारी एक पैर से हल्की सी ज़्यादा होनी चाहिए। तो ये देखिए तीन प्लेट में ही हमारी पफ जो है बहुत ही अच्छी यहाँ पे आ जाती है। देखिए यहाँ पे फर्स्ट क्लास तरीके से ये देखिए पूरी गोलाई में। ये ऑप्शनल होती है, जब हम सेंटर में कट नहीं रखते तो ज़रूरी नहीं कि आपको डालनी है, बिना इस प्लेट के भी आपकी फिटिंग अच्छी आएगी। तो जैसे मैंने इधर तीन प्लेट डाली है, दूसरी साइड में भी मैं तीन प्लेट यहाँ पे डाल लेता हूँ। तो ये देखिए दोस्तों हमने यहाँ पे इस तरीके से दूसरी साइड में भी यहाँ पे अपनी डट जो है कंप्लीट कर ली है। अब हमें यहाँ पे नेकलाइन तैयार करनी है। तो ये है हमारे पास नेकलाइन जो हमने पेपर पेस्टिंग में से कट की है। यहाँ पे आपको सेंटर पॉइंट में इस तरीके से रखना होता है। बाहर वाला कपड़ा भी हमने यहाँ पे फोल्ड कर लिया है और बुकरम के साथ साथ या पेपर पेस्टिंग के साथ साथ यहाँ पे सिलाई लगाते हुए हम कंप्लीट करेंगे। जैसे नॉर्मल गला बनाया जाता है वैसे ही इस गले को तैयार करना है। बस आपने ध्यान रखना है जो हमारा सेंटर है ये हमारा आउट नहीं होना चाहिए। तो यहाँ पे हम नेकलाइन को तैयार करेंगे।
तो ये देखिए दोस्तों, हमने नेकलाइन यहाँ पे अपनी रेडी कर ली है और आप अब देखोगे यहाँ पे कितनी प्यारी सी हमारी सेब आई है, पफ बन करके अच्छे दोनों साइड के फर्स्ट क्लास आ गई हैं और गले की सेब भी अच्छी आ गई है। और यहाँ पे ये हमारा नीचे वाला पार्ट है, नेकलाइन हमारी कुछ इस तरीके से यहाँ पे सेट हो जाएगी। अब हमें बैक वाला पार्ट तैयार करना है। तो ये जो हमारे पास बैक वाला पार्ट है, सबसे पहले तो हम इसका यहाँ पे अस्तर जोड़ लेंगे। अस्तर जोड़ने के बाद जो हमारे पास नेक है वो हम तैयार करेंगे। ये नेक है, इसको हम बीच से यहाँ पे दो भागों में कटिंग कर लेंगे और एक भाग एक साइड यहाँ पे इस तरीके से रखते हुए तैयार करेंगे, दूसरा भाग दूसरी साइड। तो मैं यहाँ पे नेक तैयार कर लेता हूँ, फिर सीखेंगे नीचे की पट्टी लगानी और ये अस्तर वगैरह सारा कुछ एक एक पॉइंट पे कैसे सेट करते हैं। और यहाँ पे थोड़ा सा मैं आपको बता दूँ, देखिए जैसे ये हमारा एक साइड का मैं पीस आपको दिखा देता हूँ, इस तरीके से होता है ये वाला पीस ऐसे यहाँ पे। तो इसके कई तरीके होते हैं जड़ने के। अगर आप जैसे यहाँ पे फर्स्ट टाइम इस तरीके से देख रहे हो, जैसे नीचे बॉर्डर है, तो बहुत आसान सा तरीका है। सबसे पहले आप यहाँ पे इसको इस तरीके से रखेंगे और यहाँ पे सिलाई लगा लेंगे। इसमें जो डट है वो आपने बाद में डाल लेनी है, कोई दिक्कत नहीं है। एक्स्ट्रा जो मार्जिन होगा यहाँ पे ये काट देंगे ऐसे। इस तरीके से काटने के बाद अब हम यहाँ पे इसको सीधा कर लेते हैं। सीधा करने के बाद यहाँ पे एक सिलाई लगा लेंगे। अस्तर के ऊपर सिलाई लगानी है, ये ध्यान रखा रखना। ये हमारी अस्तर के ऊपर सिलाई आ गई है। अब हम यहाँ पे फोल्ड करेंगे और यहाँ पे एक किनारे की सिलाई दे देंगे। और इसके बाद पूरा अस्तर यहाँ पे जोड़ लेंगे। और इस साइड से प्रॉपर फिनिशिंग दे देंगे।
ऐसे। तो ये देखिए यहाँ पे हमारा ये सीधी साइड होगी और ये हमारी रॉन्ग साइड होगी। तो ये अस्तर भी हमारा अच्छे से बैठ गया है। तो दोस्तों जैसे मैंने एक साइड का यहाँ पे अस्तर तैयार किया है, वैसे हम दूसरी साइड का मेन फैब्रिक और अस्तर तैयार कर लेते हैं और उसके बाद यहाँ पे नेक लाइन बना लेते हैं। तो ये देखिए दोस्तों हमने दोनों साइड के अस्तर यहाँ पे जड़ के कंप्लीट कर लिए हैं। अब हमें यहाँ पे नेक लाइन बनानी है। तो नेक लाइन बनाने के लिए हमेशा आप ध्यान रखें, जब भी इस तरीके का कोई भी पीस बनाते हैं तो इस तरीके से सेम ऐसे रखना है और जड़ देना है। तो थोड़ा सा इसमें हमें ध्यान रखना होता है, जड़ना तो ऐसे ही है, हमें ध्यान क्या रखना होता है, हमें शोल्डर की जो कंधी होती है इसका ध्यान रखना है। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे इस तरीके से हम कंधे को मिलाएंगे और यहाँ पे हमारी सिलाई आनी चाहिए। ये यहाँ पे ध्यान देना है, ये हमारी सिलाई आनी चाहिए, नहीं तो आपकी कंधी यहाँ पे कम ज़्यादा हो जाएगी अगर इस तरीके से आप नहीं बनाओगे। और यहाँ पे इस तरीके से रख के हम यहाँ पे अब इसको जड़ेंगे तो अब हम यहाँ पे सिलाई लगाएंगे तो हमारी बिल्कुल परफेक्ट कंधी आएगी, कोई भी छोटी बड़ी नहीं आएगी। तो यहाँ पे जहाँ पे भी ये सेट बैठता हो प्रॉपर तरीके से ऐसे रखना है और यहाँ पे सिलाई लगा लेनी है। अब हमें दूसरी साइड का जड़ना है, तो दूसरी साइड के जड़ने के लिए यहाँ पे सबसे पहले नीचे से यहाँ पे इस तरीके से रखना है और नीचे से मिलाना है। और यहाँ पे इस तरीके की, जैसे ये वाली शेप में ऐसे निशान है तो ऐसे हम यहाँ पे क्रॉस में लगाएंगे। अगर हम सीधा लगा देंगे निशान तो ये यहाँ पे फर्क आ जाएगा। तो इस तरीके से निशान लगाना है। और दूसरी साइड की नेकलाइन यहाँ पे सेम ऐसे ही रखते हुए, बराबर कंधी रखते हुए, और इसको भी हमें यहाँ पे जड़ देना है। तो ये देखिए दोस्तों हमने बैक साइड की नेकलाइन भी यहाँ पे रेडी कर ली है। नीचे से आपको यहाँ पे कुछ इस तरीके से देखने में अच्छे से फिनिशिंग के साथ रहेगी। और यहाँ पे ये प्लेट डाल ली है और इस तरीके से यहाँ पे मैच कर लेते हैं, मिला के देख लेते हैं, दोनों चीज़ हमारी बिल्कुल बराबर आनी चाहिए। अब हमने एक साइड में यहाँ पे हुक बनाने हैं, एक साइड में हाई की पट्टी बनानी है। तो यहाँ पे वो ये वाला पीस जो होगा हमारा, ये हुक वाला होगा। तो हुक वाला बनाने के लिए हम इस तरीके से यहाँ पे रखते हैं ऐसे, और एक पैर का यहाँ पे मार्जिन लेते हुए यहाँ पे पट्टी को अटैच करेंगे। तीन एक इंच की ये पट्टी होनी चाहिए हमारी चौड़ाई में। और यहाँ पे मार्जिन लेना है क्योंकि ब्लाउज में जो कपड़ा होता है कई बार हल्का होता है, तो वो ध्यान रखें आप अच्छे से बारीक सिलाई वाला यहाँ पे सिलाई लगाएं और मार्जिन रखें सही। अब हम यहाँ पे इसको इस तरीके से पलट लेते हैं और इसके बाद यहाँ पे ऐसे फोल्ड करेंगे। एक इंच का यहाँ पे आपने बाहर की साइड ये दिखाना होता है।
बारीक कपड़ा है तो एक सिलाई यहाँ पे और लगा लेंगे ताकि हमारी यहाँ पे अच्छे से फिनिशिंग भी आ जाए। और हुक में क्या होता है कि निकलने का डर रहता है, तो इसलिए यहाँ पे इस तरीके से इसमें डबल सिलाई लगा लें। अब हम यहाँ पे इसको एक्स्ट्रा जो कपड़ा होगा ये काट लेंगे सिलाई के साथ साथ, इस तरीके से। सिलाई के साथ साथ काटने के बाद अब इसको इस तरीके से यहाँ पे फोल्ड करेंगे और यहाँ पे ऐसे फोल्ड करके ऊपर से कच्ची सिलाई लगा देंगे। यहाँ पे इस तरीके से ध्यान देना है, ऐसे आएगा ये, और इसमें हम कच्ची सिलाई यहाँ पे लगा लेंगे। नीचे का भी पीस ये यहाँ पे ऐसे ही फोल्ड कर देंगे। तो ये देखिए एक साइड हमारी यहाँ पे कुछ इस तरीके से ये रेडी हो जाएगी। इसमें तुरपाई हो जाती है, हुक लग जाते हैं। अब हमें हाई बनानी है, तो हाई बनाने के लिए हमने यहाँ पे नीचे से नीचे की साइड ऐसे रखना है कपड़ा और यहाँ पे इस तरीके से रखना होता है। यहाँ पे इस तरीके से नाखून से हल्का सा ऐसे सेट करेंगे। और यहाँ पे अगर आपको ज़्यादा कपड़ा लगता है तो इसको इस तरीके से हल्का सा कटिंग कर लेंगे। इसको यहाँ पे हम दबा लेंगे सिलाई से और अब नीचे से यहाँ पे फोल्ड करेंगे ऐसे, और इस साइड से यहाँ पे ऐसे फोल्ड करके इस तरीके से फोल्ड कर देंगे। यहाँ पे आपने ध्यान देना है, ये सिलाई के ऊपर हमारी यहाँ पे सिलाई आनी चाहिए, ये आपको ध्यान रखना है। दूसरी साइड में भी सेम ऐसे ही यहाँ पे डबल सिलाई कर लेंगे, ये ध्यान रखें। तो एक साइड हमारी हाई बन जाती है, एक साइड हमारा यहाँ पे हुक वाली पट्टी लग जाती है। अब दोनों को हम यहाँ पे इस तरीके से रखते हुए ऐसे सेट करेंगे और ऊपर से कच्चा डाल देंगे।
तो ये देखिए बैक साइड भी हमारी यहाँ पे रेडी हो जाती है। अब हम ऊपर से यहाँ पे फ्रंट इस तरीके से रखेंगे ऐसे, और यहाँ पे हमें शोल्डर जो जोड़ने हैं तो यहाँ पे अंडरग्राउंड जोड़ेंगे, इस तरीके से यहाँ पे रखेंगे और इस तरीके से यहाँ पे फोल्ड करते हुए सिलाई लगाएंगे। तो ये देखिए दोस्तों शोल्डर हमने यहाँ पे कुछ इस तरीके से जोड़ लिए हैं। तो ये पूरी फिनिशिंग आती है इस तरीके से जोड़ के, और यहाँ पे इंटरलॉक कर ली है। अब हमें यहाँ पे लगानी है आर्मोल पट्टी। तो यहाँ पे और एक पट्टी लेनी है, आप अस्तर की भी लगा सकते हो, मेन फैब्रिक की भी लगा सकते हो, वो आपकी इच्छा है। यहाँ पे और एक में हमने कटिंग की हुई है और इस तरीके से रखते हुए एक पैर का मार्जिन लेंगे यहाँ पे और ये सिलाई लगाते हुए जाएंगे। जो हमारी और एक पट्टी है हल्का सा इसको टाइट रखना होता है, ये ध्यान रखें। इस तरीके से हमने यहाँ पे ये और एक पट्टी अटैच कर ली है। अब हमने हल्का सा यहाँ पे इस तरीके से नाखून की मदद से इसको हल्का सा सेट करना है और ऐसे यहाँ पे फोल्ड करते हुए ऐसे फोल्ड करेंगे और ऊपर से किनारे की एक सिलाई लगाएंगे। रे वाले फैब्रिक के ऊपर हमारी किनारे की सिलाई आनी चाहिए, ये ध्यान रखना है। और बिल्कुल बारीक जो सिलाई लगानी है और बारीक एक पैर की ही फोल्ड लगाना है। तो ये देखिए हमने ये ओरे वाली पट्टी लगा ली है। अब इस साइड में आपको ये एक्स्ट्रा मार्जिन दिखता होगा, तो ये हम सिलाई के साथ साथ इस तरीके से काट देंगे। और ये ध्यान से काटना होता है, कई बार नीचे का कपड़ा ना कट जाए, तो ये ध्यान रखना है। इस तरीके से आप हल्का हल्का यहाँ पे धीरे धीरे कटिंग करेंगे। तो ये देखिए यहाँ पे हमारी पूरी फिनिशिंग से पट्टी लग चुकी है। अब हमने यहाँ पे इसको ऐसे फोल्ड करना है और एक कच्ची सिलाई लगा लेनी है। कच्ची सिलाई हम इसलिए लगाते हैं, बाद में तुरपाई होने के बाद उस सिलाई को हम खोल देंगे। तो ये देखिए और एक पट्टी हमने यहाँ पे अटैच कर ली है और मोल हमारा पूरी फिनिशिंग के साथ में तैयार हो जाएगा। सीधी साइड हमारी कुछ इस तरीके से यहाँ पे आएगी ऐसे। तो जैसे मैंने एक साइड यहाँ पे तैयार करके आपको दिखाई है, सेम ऐसे ही हम दूसरी साइड का आर्मोल भी यहाँ पे रेडी करेंगे और फिर फिटिंग देंगे। दोस्तों दोनों साइड से हमने आर्मोल की पट्टी लगाने के बाद यहाँ पे लगा लिए हैं फिटिंग के निशान और यहाँ पे इस तरीके से मिलाते हुए यहाँ पे ऐसे पक्का करेंगे और पक्का करने के बाद यहाँ पे आपको ध्यान देना है, ऐसे अच्छे से इसको सेट कर लेते हैं। और ऊपर वाला जो कपड़ा होता है इसको खींच के रखते हैं, ध्यान रखना है। अगर कोई नम आती है तो नीचे वाले में आए, यहाँ पे ऐसे सिलाई लगा देंगे। इसके बाद यहाँ पे इस तरीके से कपड़े को सेट कर लेंगे। यहाँ पे आप इंटरलॉक भी कर सकते हैं या इस तरीके से ये फोल्ड करके सिलाई भी लगा सकते हैं फिनिशिंग के लिए। इस तरीके से यहाँ पे फोल्ड कर लें और तो धागे हमारे अंदर की साइड चले जाएंगे और पूरी फिनिशिंग आ जाएगी। तो ये देखिए दोस्तों, जैसे मैंने एक साइड से यहाँ पे तैयार किया है, सेम वैसे ही हमने दूसरी साइड से भी रेडी कर लिया है। और इसके बाद जो ये मार्जिन होता है ये हम यहाँ पे इस तरीके से रखेंगे ऐसे और यहाँ पे फोल्ड कर लेंगे। तो ये फोल्ड होने के बाद हमारी प्रॉपर यहाँ पे फिनिशिंग आ जाएगी इस तरीके से। बाद में इसमें भी हमारी तुरपाई हो जाती है। फिर मैं आपको पूरा ब्लाउज यहाँ पे दिखाता हूँ प्रेस होने के बाद। तो ये देखिए दोस्तों, हमने यहाँ पे ब्लाउज जो है अपना रेडी कर लिया है, नीचे से फोल्ड कर लिया है। और यहाँ पे अभी हमारा तुरपाई का काम बाकी है, तुरपाई का काम हमारा बाद में फिनिश होगा। तो पूरा पीस आप देख रहे होंगे फ्रंट और बैक यहाँ पे कितनी प्यारी सी सेवाई है। ये हमारी बैक साइड है, यहाँ पे हुकाई लगेगी और इधर और इधर नीचे की साइड तुरपाई हो जाएगी। तो यहाँ पे फर्स्ट क्लास तरीके से ये ब्लाउज हमारा अच्छे से सेट है। पहली वीडियो में मैंने आपको यहाँ पे कटिंग बताई थी, दूसरी वीडियो ये है हमारी पूरी स्टिचिंग की। मैंने एक एक पॉइंट पर आपको समझाया है कैसे ब्लाउज को तैयार किया जाता है। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।